हेलो फ्रेंड्स, सभी को जय माता दी, जय माता दी ब्लॉग में सभी का स्वागत है। और यहाँ पे देखिए, सुबह मॉर्निंग में उठते ही मैं कंप्यूटर में बिल बनाने लग गई, क्योंकि बेडशीट भेजी थी मैं किसी के तो उसका बिल बना रही थी। वो उनका फ़ोन आया कि बिल भेज दो।
अब उठा आ जा वापस आ शुरू से स्टार्ट कर आजा।
नहीं मानोगे तुम? सुबह पहले यही कहा मैंने।
मेरे को दूध डालो। आजा। चला।
चला।
एक को चला तू।
हेलो फ्रेंड्स, सभी को जय माता दी, जय माता दी ब्लॉग में सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ सब ठीक होंगे और ठीक ही रहें। और मैं यहाँ के नहा धो के फ्री हो गई हूँ, कपड़े वगैरह सारे धुल गए हैं। और यहाँ पे बच्चे थोड़े लेट उठे थे तो मैं अभी बेडशीट वगैरह सही कर लूँगी।
ये देखो मेरे पीछे।
और यहाँ पे देखिए मैं कान्हा को बोल रही हूँ कि तू यहाँ से उठ जा, क्योंकि आज बच्चे थोड़ा लेट उठे थे तो मैं बेडशीट साफ़ नहीं करी, झाड़ू लगा दी लेकिन बेडशीट साफ़ नहीं करी, तो मैं दोबारा कर रही हूँ अब। सुबह एक झाड़ू निकल गई अच्छे से, लेकिन अब बच्चे हैं तो थोड़ा सी लेट उठते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं बेडशीट साफ़ कर लूँगी सुबह। और मैं बच्चे नहीं उठते हैं तो मैं नहा धो लेती हूँ। और यहाँ पे देखिए ये बेडशीट बिल्कुल भी नहीं खिसकती है, क्योंकि ये लंबी पूरी है, बढ़िया और बहुत ही अच्छी है। और इसका कपड़ा देखिए कितना मोटा है, देखिए बहुत ही मोटे कपड़े में है ये और बहुत अच्छी है ये, बहुत अच्छी लगी मेरे को तो ये बिछाने के बाद। और यहाँ पे बच्चे किताबें इधर उधर रख रखे हैं तो मैं इनको एक साइड रख दूँगी। छोटा वाला बेटा पढ़ाई कर रहा था तो यहीं पे रख दिया। और आजकल मैं नहा लेती हूँ पहले, फिर करती रहती हूँ। और यहाँ पे मैं साफ़ कर ली और यहाँ पे मैं तकिए की जो कवर है वो चेंज कर रही हूँ। तो देखिए एक जो तकिया की कवर है वो एक्स्ट्रा रखना चाहिए, क्योंकि तकिया अंदर से ख़राब नहीं होता है, गंदा नहीं होता है। तो मैं एक बेड पुरानी जो बेडशीट हो जाती है उसकी मैं रख देती हूँ एक्स्ट्रा इसमें। और यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ, यहाँ पे ये शर्ट था तो इस साइड से मैं बनाई हूँ तकिए की कवर।
और ये देखिए, बड़े आराम से इसको डाल देते हैं इसके अंदर। और ये मेरे को बहुत अच्छा लगा था और ये मैं खुद ही बनाई थी। और ये इसका कलर भी मुझे पसंद था। तो मैं इसके साइज़ का बनाई थी और ये परफेक्ट साइज़ बनी थी, बहुत ही अच्छी साइज़ बनी थी। और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, बस तकिए के, तकिए को साइड के ऊपर रख दो और उसको कट कर लो, चारों तरफ़ सिलाई कर लो। और जो बटन रहते हैं, ये देखिए, उनको आराम से आप ऐसे कैसे रहने दो और फिर बंद कर दो। आप कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, ना चैन लगाने की ज़रूरत, ना सिलने की ज़रूरत और खुला हुआ मुँह भी नहीं रहता है इसका। और मतलब आजकल जो शर्ट नहीं पहनते हैं, मन भर जाता है ये तो उससे ये तकिए के कवर भी अच्छे से बन जाते हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है और परफेक्ट साइज़ में बना है ये। ये देखिए, और यहाँ पे बटन में जो है वो अच्छे से बंद करने के बाद बहुत अच्छी शेप आती है, डिज़ाइन भी बन जाती है। और यहाँ पे देखिए ये पॉकेट है तो इसमें आ, रात को जैसे लीड वगैरह रख कुछ भी रख सकते हैं अपन। मैं इसको काट के नहीं निकाली, मुझे इसका लुक भी अच्छा लग रहा था और बहुत ही प्यारा। तो ये पुराने सेट से मेरी कवर तैयार हो गई। और देखिए बिल्कुल भी अंदर से तकिया नहीं दिखता है, बिल्कुल पैक हो जाता है और बहुत अच्छा लगता है। तो आप बना सकते हो जो भी शर्ट है उसका अच्छे अच्छे कलर आते हैं शर्ट के भी। और यहाँ पे मैं निकाल लूँगी और इसका कवर चेंज कर दूँगी। और <clears throat> इस बेडशीट की जो पिल्लो कवर है वो थोड़ी बड़ी साइज़ में है तो मैं उनको नहीं लगाई और ये वाला लगा दी। तो बड़ी साइज़ में थोड़ी या तो सिलाई करूँगी मैं या थोड़ा सी वो कट करूँगी। और अभी मैं ये डाल दूँगी। और एक मैं ये फ्रील वाला बनाई थी, जो साड़ी होती है सिफोन की साड़ी तो उससे अच्छी सी फ्रिल बना के और इसमें अटैच कर दे कर दी मैं। ये भी बहुत प्यारी लग रही थी और इसे मैच भी कर रही थी कलर में। और ये मैं एक्स्ट्रा रखती हूँ एक जो पुरानी तकिए की हो जाती है तो वो इसमें लगी हुई है पहले से ही। और मैं सोच रही थी कि ये लगाऊँ नहीं लगाऊँ या दूसरी लगा लेती हूँ, लेकिन फिर मैं इसको ही लगा दी।
और ये लग के तैयार हो गए हैं कवर। यहाँ पे सेट कर दी मैं। और मेरे को ये सेट का बहुत अच्छा लगा। आ, आप भी कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लगा। और यहाँ पे नाश्ते में पोहे बन रहे हैं। तो इसमें ग्रीन चटनी बहुत सारी डाल दी है हम, धनिया की चटनी पीस के और फिर डाली थी मैं, ये देखिए पोहे में। बच्चे भी नहीं खाते हैं तो मैं चटनी, धनिया बहुत सारा था तो उसकी चटनी पीस के पोहे में डाल दी। तो बहुत ही टेस्टी बनी है और कलर भी इनका थोड़ा हरा कलर हो गया। और मैं जब भी पोहे खाती हूँ तो मैं ऊपर से डाल के फिर खाती हूँ मिर्च, प्याज और टमाटर, नींबू। तो मैं कच्चे ही डाल के खाती हूँ और बहुत टेस्टी लगते हैं कच्चे डाल के खाने में। और यहाँ पे मैं प्याज कट कर रही हूँ। क्या कर रहा तू इसमें? तेरा खुद का बनाना वो। और मैं फिर छत पे जाके धूप में खा रही हूँ। और सुबह के बज चुके हैं आठ तो आज आठ बजे नाश्ता हो रहा है मेरा। तो काफ़ी अच्छी सुबह सुबह धूप अच्छी लगती है तो मैं धूप में जाके खा रही हूँ। और ये जो मेरे वीडियो में आप देखे होंगे ब्लॉग में, ये वही टेबल है जो मैं पेंट करी थी, तैयार करी थी। ये बहुत अच्छे से चिपक गई। तो यहाँ पे ये काम में आज आ गई आराम से। और यहीं पे धूप में जेरी खेल रहा है मेरे पास। और इतनी जल्दी भाई कोई नहीं खाता, ये फास्ट मोशन लग रखा है। तो इतनी जल्दी दिखाई दे रहा है इसमें। और यहाँ पे देखिए, इतना सारा पानी गिर गया था तो मैं फिर से पोछा लगा रही हूँ। वैसे मैं वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन यहाँ पे मैं नाश्ता वगैरह फिर हुई करके तो मैं आई थी तो नीचे आई तो पानी इतना सारा गिरा रखे थे तो फिर मैं चारों तरफ़ फिर से लगाने लगी पोछा। छोटे बच्चे हैं तो बहुत बार बार गंदगी करते रहते हैं। और फर्श कैसा भी हो मकान कैसा भी हो, किसी का भी, लेकिन साफ़ सुथरा तो सभी रखते हैं और रखना पड़ता है। तो मैं आज रूम में और गैरेज में तो पहले ही साफ़ सफ़ाई हो गई थी तो इधर भी फिर मैं दोबारा फिर करने लग गई। और यहाँ पे देखिए सूख गया, मैं पंखा चला दी थी तो अच्छे से सूख गया और मैं काम से फ्री हो गई। तो दोपहर में अब लंच बनेगा तो फिर खाना खाएँगे जब मैं बना दूँगी। और अभी मैं रेस्ट कर रही हूँ थोड़ी सी देर, क्योंकि और जैसे रेस्ट करने लगी तो कोई आ गया था।
पढ़ाई तो होनी ना कि मतलब कि अगला बंदा पढ़ाता है हमारे समाज में पढ़ाते ही नहीं। अरे कन्नू। अरे हंसा मेरे को देख के तो उसके दांत दांत चमक रहे पक्का होता कोई सामने होता है। फिर रेणु हमने बोला मेरे लड़का कौन सा लड़का? मैं तो देखा ही नहीं। तो आप बोले नहीं कि पहले यार। भाभी हमको पापा जी नहीं कहा। वो तो उनकी क्या गाड़ी में गाड़ी की सर्विस कराने आए थे। आने आने वाले संडे को थे वो ऐसे ही आ गए थे। सीधा अपना काम करता लड़का भी बेचारा काले होता तो मैंने कहा ठीक है। हमको नहीं बोला ना रेणु तो।
और फिर पापा जी आ गए थे मेरे तो मेरे पापा मेरे लिए <laughs> ये बच्चों के लिए जलेबी और समोसे लेके आए हैं और दूध छाछ लेके आए हैं। तो यहाँ पे मैं निकाल लूँगी। और फिर मैं चाय बना के और ऊपर जाके, क्योंकि आज मेरी फ्रेंड थी वो दोनों वो आ गए थे तो एक दो घंटे उनसे बात करने लग गई, रेस्ट भी नहीं करी फिर मैं, और बाद में फिर मैं छत पे आ गई और यहाँ पे देखिए मनी प्लांट लग रहा है और मैं यहाँ बैठ के चाय पी लूँगी शाम की और और पापा जी भी गए थे तो उनको जाने के बाद मैं चाय पी रही थी, फिर से दोबारा उनके साथ भी पी ली थी और आज सारे दिन ही मिलने वाले आ रहे थे। तो मैं उनसे सबसे मिल ही रही थी आज सुबह ग्यारह बारह बजे से पाँच बजे तक। और यहाँ पे देखिए, ये है मिश्री मावा है तो काना खा खा रहा है बड़ा वाला बेटा तो ये मेरे को खिला रहा था, मना कर रही थी। और ये देसी घी के जो मीठे पुआ होते हैं वो हैं, पापा जी लेके आए थे मेरे लिए। और मेरे पापा पहले ही बोल दिए थे एक दिन कि मैं लेके आऊँगा प्रसाद माता जी की चढ़ाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए देसी घी में बहुत ही अच्छे ये और बहुत अच्छे लगते हैं देसी घी के तो। और यहाँ पे मैं टिफ़िन में निकाल रही हूँ ये। और खाना वाना खाने के बाद मैं बर्तन साफ़ कर लूँगी फटाफट। और बर्तन होने के बाद फिर जो है किचन वगैरह साफ़ करके फिर मैं यहाँ पे देखिए मैं रसोई साफ़ वाफ करके चाय के बर्तन मांज के और सब्ज़ी बना रही थी उनकी फूलों की, सैनन के फूलों की, जो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। और मैं इसको उबाल के अच्छे से धो लूँगी। और यहाँ पे हरी मिर्च, प्याज, टमाटर मसाला बना लूँगी मैं इनका। और इसमें सारे है लाल मिर्च पाउडर और ये है हल्दी पाउडर और ये है धनिया पाउडर और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और क्या बड़ा वाला जो चम्मच है हिलाने की, वो नीचे रह गई थी तो मैं इसी चम्मच से काम चला रही थी अभी फ़िलहाल। और थोड़ा सी पानी डाल दूँगी मैं मसाले को पकने के लिए और यहाँ पे नमक डाल दूँगी। और यहाँ पे इसका पानी नीचे उबालने के बाद अच्छे से पानी निचोड़ के और फिर इसमें मसाले में डाल दूँगी। तो ये बहुत टेस्टी लगती है, बहुत ही टेस्टी जो लोग बनाते हैं उनको पता है। और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा और लाइक सब्सक्राइबर ज़रूर करना। और सभी को जय माता दी।